बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, इंशाअल्लाह आप ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम लेटेस्ट ट्राउज़र का desighn stich करेंगे twocolorscombinstion के साथ। इंशाअल्लाह ये आपको ज़रूर पसंद आएगा। ट्राउज़र का desighn बनाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट, अगर आप न्यू हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। सबसे पहले एक स्क्वायर शेप में हम कैनवस पेपर लेंगे। कैनवस पेपर की जो वीट और लेंथ सेम है, 2.5 इंच वीट है और 2.5 इंच ही इसकी लेंथ है। इस फिर हम इस पर इस तरह से एक लीव ड्रॉ कर लेंगे। ठीक है, इस तरह से हम कैनवस पेपर के ऊपर एक लीव ड्रॉ करेंगे। फिर इस तरह से हम इस लीव की कटिंग करेंगे। ठीक है, इस लीव की जो लेंथ है वह 2 इंच है और वीट में ये लीव 1 इंच है। अब एक हम कैनवस पेपर लेंगे। इस कैनवस पेपर के ऊपर हम इस तरह से leaf single single leaf draw करेंगे। इस तरह से हम कैनवस पेपर के ऊपर लीव ड्रॉ करेंगे और फिर हम इन लीव्स की कटिंग करेंगे वन बाय वन। ठीक है, इस तरह से हम इन लीव की कटिंग करेंगे और फिर एक्स्ट्रा fabric लेंगे जिस fabric के ऊपर हमने लीव को पेस्ट करना है। ठीक है, हमने fabric लिया, इस पर हमने लीव पेस्ट कर लिए और फिर हम इस तरह से कटिंग करेंगे। ठीक है, जब हम सिंगल लीव पेस्ट करेंगे fabric के ऊपर तो हम उनके दरमियान में स्पेस रखेंगे, फासला रखेंगे, क्योंकि हमने इस लीव को लीव को हम fabric के अंदर रैप करेंगे। ग्लू स्टिक हम चिपकाएंगे अराउंड fabric के और इस तरह से हम fabric को पेस्ट करेंगे। लीव के ऊपर हम किनारे वाली साइड से fabric को पेस्ट कर देंगे, प्रेस करेंगे इसे ताकि नीटनेस आए इसमें, और इस तरह से ये एक लीव रेडी हो जाएगा। इसी तरह से हम तमाम लीव रेडी कर लेंगे। ये हमने fabric लिया है, ट्राउज़र में से हमने fabric लिया है, fabric हमने ज़्यादा लिया है। ठीक है, इसकी जो वीट है वो 9 इंच है fabric की और लेंथ में ये ट्राउज़र के पहुँचे से 2 इंच ज़्यादा लिया है। ठीक है, इस तरह से हम लीव की बैक साइड पे यू एच यू लगाते हुए fabric पे लगा लेंगे और fabric की ऊपर वाली साइड से हम 1 इंच का fabric छोड़ देंगे। वो मैं आपको बाद में बताऊंगी कि हमने क्यों ये fabric छोड़ा है 1 इंच का। ठीक है, इस तरह से हम लीव को पेस्ट करेंगे, वन बाय वन हम लीव को पेस्ट करेंगे, एक फ्लावर रेडी करेंगे। ठीक है, ये एक फ्लावर रेडी हो गया। अब नेक्स्ट हम इस तरह से, ये देखिए, इसी तरह से हम लीव को पेस्ट करेंगे।
अब दोबारा से मैं दूसरी साइड पे भी आपको बताती हूँ किस तरह से लीव को पेस्ट करना है। ठीक है, इस तरह से ये हम लीव को पेस्ट कर लेंगे। आप ट्राउज़र का डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत है, आप अपने लॉन और कॉटन के ड्रेस पर ज़रूर बनाइएगा। इस तरह से ये रेडी हो जाएगा। अब हम इन लीव को स्टिच करेंगे। बिल्कुल लीव की एजिस पे हम स्टिचिंग करेंगे। ठीक है, जो किनारे साइड है लीव की, उस साइड से हम स्टिच करेंगे। साथ साथ थ्रेड हम रिमूव करेंगे ताकि नीटनेस रहे। ठीक है, इसी तरह से हम लीव को स्टिच करेंगे। ये आजकल बहुत ही इन है डिज़ाइन और बहुत ही जल्दी बनने वाला ये ट्राउज़र का डिज़ाइन है। इसी तरह से हम तमाम लीव को स्टिच कर लेंगे। ये हमने स्टिच कर लिया है। अब जो हमने फैब्रिक छोड़ा था वन इंच का, उस साइड पर हम ये सेंटर लेस को स्टिच करेंगे। ठीक है, सेंटर लेस को हम इस तरह से स्टिच करेंगे। सेंटर लेस की बैक साइड को इस तरह से रखते हुए स्टिच कर लेंगे। ठीक है, हमने सेंटर लेस की बैक साइड से हम स्टिच कर रहे हैं। स्टिच करने के बाद, सेंटर लेस स्टिच करने के बाद जो fabric साइड पे हमने छोड़ा था उसको इस तरह से फोल्ड करेंगे सेंटर लेस के ऊपर। ठीक है, गुम सिलाई से हम सेंटर लेस को स्टिच करेंगे। ये वन साइड से हमने सेंटर लेस स्टिच कर ली है और फिर हम इस, इस राइट साइड पे टर्न करते हुए इसके बिल्कुल किनारे के ऊपर एक और सिलाई लगाएंगे। ये हमारे पास एक शटल लेस है, इसे हम fabric की दूसरी साइड पर इस तरह से स्टिच करेंगे। साइड पे fabric छोड़ते हुए हम लेस को बैक साइड से स्टिच करेंगे। इस तरह से स्टिच करेंगे। स्टिच होने के बाद जो हमने fabric छोड़ा था वो हमने हम लेस के किनारे के ऊपर स्टिच कर लेंगे इस तरह से। स्टिच होने के बाद हम इस तरह से लेस को राइट साइड पे टर्न कर लेंगे और इस तरह से हम किनारे के ऊपर सिलाई लगाते हुए इसे स्टिच कर लेंगे। स्टिच होने के बाद ये हमारे पास ट्राउज़र है। ट्राउज़र हमने रेडी किया हुआ है, स्टिच किया हुआ है ट्राउज़र। ये पैच हमारा रेडी हो चुका है। इसे हम ट्राउज़र के पौंचे के साथ इस तरह रखते हुए स्टिच करेंगे। साइड से ट्राउज़र का fabric छोड़ेंगे, जो हम सेंटर लेस को स्टिच होने के बाद इस पर टर्न करेंगे। ठीक है, जो हमने ट्राउज़र की लेंथ है वो फोर इंच कम रखी है। ठीक है, इस तरह से हम सेंटर लेस स्टिच होने के बाद जो हमने ट्राउज़र के पौंचे वाली साइड पे fabric छोड़ा था वो इस तरह से हम सेंटर लेस के किनारे के ऊपर रखते हुए स्टिच कर लेंगे। स्टिच स्टिच होने के बाद इस तरह से राइट साइड पे टर्न करेंगे और इस तरह से हम स्टिच करेंगे। इस तरह से ही हमारा ट्राउज़र रेडी हो जाएगा। इस पर हमने पर्ल्स भी लगा लिए हैं और हमने दो पिनटक्स भी रेडी किए हैं इसके ऊपर। आप जहाँ भी अपना ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।